आप सुन रहे हैं aaj tak रेडियो।
गुड इवनिंग, 15 जून गुरुवार के दिन भर में आपका स्वागत। मैं हूं कुलदीप मिश्र। चक्रवाती तूफान बिपरजॉय गुजरात के तट से टकरा गया है। करीब एक लाख लोगों को सुरक्षित जगहों पर ले जाया गया है। अभी वहां मंजर क्या है, तूफान अपने पीक पर कब आएगा और उसका असर हमारे यहाँ और पाकिस्तान में भी कैसा होगा, ग्राउंड जीरो से ताज़ा हाल लेंगे। दिन भर की शुरुआत आज इसी से। और महिला खिलाड़ियों के यौन शोषण का आरोप झेल रहे Brij Bhushan Sharan Singh के खिलाफ Delhi Police ने चार्जशीट फाइल कर दी है। रेप की धारा नहीं लगाई गई है। हजार पन्नों की चार्जशीट में पुलिस ने क्या-क्या लिखा है और क्या बृजभूषण की गिरफ्तारी के आसार अब और कम हो गए हैं, ये समझेंगे। और जानबूझकर बैंकों को लोन न लौटाने वालों के लिए आरबीआई नए नियम लेकर आई है। बैंक यूनियंस इसका विरोध कर रहे हैं। आपके लिए ये खबर क्यों ज़रूरी है, ये बताएंगे। और गलवान घाटी में भारत और चीन के जवानों के बीच हुए खूनी संघर्ष के आज तीन साल हो गए हैं। तब से लेकर अब तक क्या-क्या बदला है, सीमा पर जो विवादित इलाके हैं वहां सेना कितनी मजबूत हुई है और हमने स्ट्रेटेजिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर कितना काम इस बीच किया है, जो सबक मिले हैं उसे कितना अमल में हम लेकर आ पाए हैं, ये समझेंगे। आखिर में भौचक भी लेकर आएंगे जमशेद कमर सिद्दीकी, मगर पहले 60 सेकंड्स हेडलाइंस कुमार केशव से।
शुक्रिया कुलदीप। गुजरात के तटीय इलाके से टकराया तूफान बिपरजॉय, सवा सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है हवा। एयरलाइन गो फर्स्ट ने 19 जून तक रद्द की सभी उड़ानें, पिछले महीने खुद को किया था दिवालिया घोषित। कलकत्ता हाईकोर्ट का आदेश, पंचायत चुनाव के दौरान केंद्रीय सुरक्षा बल की होगी तैनाती। मणिपुर में कर्फ्यू के बावजूद प्रदर्शनकारियों ने जलाए घर, रैपिड एक्शन फोर्स ने आंसू गैस के गोले दागे, कई घायल। कर्नाटक में निरस्त होगा धर्मांतरण विरोधी कानून, सिद्धारमैया कैबिनेट का फैसला। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का बयान, जनवरी में प्रधानमंत्री करेंगे राम मंदिर का उद्घाटन। जम्मू कश्मीर में आतंकियों के घुसपैठ की कोशिश सेना ने की नाकाम, भारी मात्रा में हथियार बरामद। रक्षा मंत्रालय ने अमेरिका के प्रीडेटर ड्रोन सौदे को दी मंजूरी, 1900 किलोमीटर क्षेत्र की निगरानी करने की क्षमता। फिलीपींस में 6.2 तीव्रता का भूकंप, जमीन से 120 किलोमीटर नीचे था केंद्र। और क्रिकेट के एशिया कप की तारीखों का ऐलान, 31 अगस्त से 17 सितंबर तक खेले जाएंगे मैच।
Aaj Tak रेडियो पर यह दिन भर है। मैं हूं कुलदीप मिश्र। चक्रवाती तूफान बिपरजॉय तेज रफ्तार से गुजरात के तटीय इलाकों से टकरा गया है। मौसम विभाग के मुताबिक इसका लैंडफॉल शुरू हो गया है, जो रात 12 बजे तक चलेगा। इसके पहले ही समुद्र से लगे गुजरात और मुंबई के इलाकों में ऊंची-ऊंची लहरें उठने लगी थीं।
गुजरात सरकार ने एहतियात के तौर पर तट के पास रहने वाले करीब एक लाख से ज़्यादा लोगों को दूसरी जगहों पर शिफ्ट किया है। तूफान से निपटने के लिए एनडीआरएफ ने गुजरात और महाराष्ट्र दोनों प्रदेशों में टीमों को तैनात किया है। इसके अलावा एक टीम दादर और नगर हवेली के साथ साथ दमन और दीव में भी टीमों की तैनाती की गई है। गुजरात की बात करें तो एनडीआरएफ की चार टीमों को गुजरात के कच्छ जिले में, तीन टीमों को राजकोट और तीन को द्वारका में तैनात किया गया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह बिपरजॉय साइक्लोन पर हाई लेवल बैठक कर रहे हैं, जिसमें गृह मंत्रालय के अधिकारी, गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल, राज्य के गृह मंत्री हर्ष सांघवी और बाकी बड़े अधिकारी भी मौजूद हैं। लैंडफॉल के बाद की स्थिति को देखते हुए पंद्रह जहाज और चार एयरक्राफ्ट्स को स्टैंड बाय पर रखा गया है। गुजरात के मांडवी में ही मौजूद हैं aaj tak रेडियो रिपोर्टर आशुतोष मिश्रा। कुछ देर पहले उन्होंने मौसम विभाग के एक अधिकारी से बातचीत की। पहले वो बातचीत आपको सुनवाते हैं।
इसकी रफ्तार इस समय कितनी होगी?
इसकी रफ्तार 90 किलोमीटर के आसपास है और ये ऑलरेडी जखाऊ पे जो विंड स्पीड है वो 120 पे ऐसी खबर मिली है।
और जब इसका पीक होगा वो समय क्या होगा और उस समय इसकी रफ्तार कितनी होगी?
इसका पीक का टाइम तो अभी बोल नहीं सकते पर आठ बजे के आसपास में ये पीक पे रहेगा और जब ये लैंडफॉल करेगा।
इस लैंडफॉल के बाद उस समय हाई टाइड की आशंका है। सबसे बड़ा इंपैक्ट और रिस्क असेसमेंट में डैमेज किस तरह के प्रेडिक्शन है?
जब हाई टाइड आएगा वो बारह बजे का टाइम है, बारह बजे और अगर उस टाइम पे साइक्लोन दोनों मिक्स होते हैं तो उसका एक इम्पैक्ट रहेगा, वो ज़्यादा रहेगा।
और वो इम्पैक्ट गौरव ऐसा है कि दरअसल जो टेलीकॉम टावर्स हैं, पूरी संभावना है कि वो गिरेंगे। रिस्क असेसमेंट के लिए सबसे पहले क्यूआरटी लगाई गई थी। वो पेड़ जैसे इस समय शहर में दो तीन जगहों पर पेड़ गिरे, रास्ते बंद हुए, तो वहां सबसे पहले क्यूआरटी भेजी गई, रास्ते खुल गए। जगह जगह पर एम्बुलेंस तैनात की गई है कि अगर कहीं मदद चाहिए। बहुत सारे लोग हैं जो लो लाइन इलाके से थोड़ा ऊपर पक्के घर में रहते हैं, तो वहां से नहीं हटे हैं, लेकिन अगर कोई सिग्निफिकेंट डैमेज होता है तो मदद पहुंचाई जा सके, तो रास्तों को कोशिश की जा रही है कि वो बने रहें, वहां पे जो है किसी तरह की बंदिश ना हो और पेड़ ना गिरे। लेकिन कम्युनिकेशन टावर इन सबको रिस्टोर करना मुश्किल इसलिए भी होगा क्योंकि अभी शुरुआत स्टॉर्म की अपने केंद्र पर हुई है, परिधि में उसका असर हम देख रहे हैं, लेकिन इसकी इंटेंसिटी यानी पूरी तीव्रता जो आएगी आठ नौ बजे के बाद आएगी। तब ये तीन चार घंटे की जो साइक्लोनिक एक्टिविटी होगी उसी समय शहर में यहाँ पर हाई टाइड की भी संभावना है और ऐसे में तब लो लाइन एरिया में जल जमाव भी हो सकता है।
अब चूंकि साइक्लोन का लैंडफॉल हो चुका है तो अभी वहां क्या हालात हैं, पूछा मैंने ग्राउंड जीरो पर मौजूद aaj tak रेडियो रिपोर्टर गोपी घांघर से।
देखिए, यहाँ पे साइक्लोन जो है वो लैंडफॉल कर चुका है। हालांकि इसका जो पूरा प्रोसेस रहेगा ये करीब पाँच घंटे का प्रोसेस रहेगा। जहाँ पे भी ये लैंडफॉल हुआ है जखाऊ के आगे की साइड पर, वहां से लोगों को हटा दिया गया है। वहां से लोगों को इवैक्यूएट करके उनको टेम्पररी रेस्क्यू सेंटर पर लाया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले कुछ घंटे गुजरात के में बारिश होगी और साथ ही अगर बात की जाए तो 16 तारीख शाम यानी कल शाम तक गुजरात के अंदर खास करके कच्छ, द्वारिका, जामनगर, राजकोट जैसे इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। इसका जो असर है वो कच्छ, द्वारिका, जामनगर, मोरबी, राजकोट जैसे जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे इसका सबसे ज्यादा इफेक्ट और इम्पैक्ट देखने मिलेगा। अंदाजा इसका कितना नुकसान होगा ये लगा पाना अभी है। हालांकि कल सुबह जब यहाँ साइक्लोन पूरी तरीके से टकरा जाएगा उसके बाद ही नुकसान का अंदाजा यहाँ पे लगाया जा सकेगा।
शुक्रिया गोपी घांघर। बिपरजॉय का कहर पाकिस्तान पर भी टूटा है। वहां के किन इलाकों में इसका असर ज़्यादा देखने को मिल रहा है और वहां सरकार राहत और बचाव के लिए क्या कर रही है, हमने पूछा इंडिया टुडे की ओपन सोर्स इंटेलिजेंस टीम से जुड़ी विदिशा दास से।
साइक्लोन बिपरजॉय में पाकिस्तान के नियरली अस्सी हज़ार लोगों को गवर्नमेंट ने इवैक्यूएट करने का प्लान बनाया है, डेंजर जोन से मूव करने का। और उसमें से अभी तक एनर्जी मिनिस्टर जो हैं पाकिस्तान के, उन्होंने कंफर्म किया है कि 66,000 लोगों को इवैक्यूएट कर लिया गया है बालोचिस्तान और सिंध के कोस्टल एरियाज से। जो सबसे ज़्यादा अफेक्टेड एरियाज़ होने वाले हैं वो है थाता, सुजावाल, बादीन एंड थारपरकार डिस्ट्रिक्ट और कराची पोर्ट, कसीम पोर्ट और केती बंदर पोर्ट में सबसे ज़्यादा इफेक्ट आने वाला है। तो इन एरियाज से मूव कर कर लोगों को interior areas of Sindh and Balochistan में शिफ्ट करा गया है। इंडिया टुडे की जो ओसेंट टीम है, हमने नासा का वर्ल्ड व्यू प्लेटफॉर्म यूज़ करा है। ये प्लेटफॉर्म से हम सैटेलाइट इमेजेस की एनालिसिस कर सकते हैं और इसमें जो नाइट टाइम के इमेजेस हैं उसमें infrared radiations, visible infrared radiations को जो डिटेक्ट करते हैं, उस प्लेटफॉर्म से हमें ये मिला है कि पाकिस्तान अंधेरे में जाने वाला है। अ, लगातार सेवेंथ जून से लेकर थर्टींथ जून तक पाकिस्तान में रोशनी कम से कम होती जा रही है और इंडिया के बराबर में पाकिस्तान बिल्कुल अंधेरे में दिख रहा है। अब वहाँ अभी इतने हैवी रेन्स और साइक्लोनिक वेदर के कारण पावर आउटेजेस बहुत बढ़ चुकी हैं और वो इकोनॉमिक क्राइसिस के कारण ये कंडीशंस अब झेल नहीं पा रहा।
तो आर्थिक मोर्चे पर पहले से ही जूझ रहे पाकिस्तान के ऊपर एक और आपदा की मार पड़ने वाली है। शुक्रिया विदिशा दास। भारतीय कुश्ती संघ के चीफ और बीजेपी सांसद Brij Bhushan Sharan Singh के खिलाफ पहलवानों की शिकायत पर Delhi Police ने एक महीने पहले एफआईआर दर्ज की थी। इसमें महिला पहलवानों के सेक्सुअल असॉल्ट के साथ साथ एक नाबालिग पहलवान के खिलाफ यौन हिंसा का भी आरोप शामिल था। कुल सात पहलवानों के आरोप थे और आज पुलिस ने इस केस में दो अलग अलग अदालतों में चार्जशीट दाखिल की है। एक चार्जशीट दाखिल की गई है राउज एवेन्यू कोर्ट में छह बालिग महिला पहलवानों की शिकायत पर और दूसरी चार्जशीट दाखिल की गई है पटियाला हाउस कोर्ट में नाबालिग पहलवान की शिकायत पर। इसमें पॉक्सो केस को रद्द करने की सिफारिश Delhi Police ने की है। कांग्रेस ने इस पर सवाल उठाए हैं। पार्टी प्रवक्ता supriya shrinate.
ये देश की जनता तय करे कि क्या प्रभाव के तहत ये किया गया, क्या सत्ता का दुरुपयोग किया गया? क्या सारा तंत्र एक आदमी को बचा रहा था? क्योंकि अब एक बात साफ है, भारतीय जनता पार्टी का जो नारा है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, वो है बेटी डराओ और बृजभूषण बचाओ।
कांग्रेस ने Delhi Police के रवैये पर सवाल उठाए हैं, लेकिन पुलिस की चार्जशीट में मोटे तौर पर क्या क्या बातें कही गई हैं, पूछा मैंने Aaj Tak रेडियो की लीगल कॉरेस्पॉन्डेंट अनिशा माथुर से।
तो आज जो है Delhi Police ने दो एफआईआर जो थी Brij Bhushan Sharan Singh के खिलाफ है, उन दोनों पर ही अलग अलग कोर्ट्स में अपनी फाइनल रिपोर्ट दाखिल की है। याद रखिएगा, जो चार्जशीट Brij Bhushan Sharan Singh के खिलाफ दाखिल हुई है, 1500 पेज की चार्जशीट है जो कि महिला पहलवानों की एलिगेशन यानी आरोपों के ऊपर दाखिल हुई है। सेक्शन 354, 354 ए और 354 डी यानी कि outraging modesty of a woman यानी कि एक महिला की गरिमा को भंग करना। दूसरा ये 354 ए होता है सेक्सुअल हरासमेंट, और तीसरा जो 354 डी आईपीसी है जो कि स्टॉकिंग होता का ऑफेंस होता है। इन तीनों के अंतर्गत Brij Bhushan Sharan Singh के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल हुआ है। और जो उसके साथ सह आरोपी हैं विनोद तोमर जो कि ऑफिशियल हैं रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के, उनके खिलाफ भी 354 यानी कि आउटरेजिंग मॉडेस्टी, 354 ए यानी कि सेक्सुअल हरासमेंट और 506 506 आईपीसी जो कि क्रिमिनल इंटिमिडेशन का आरोप है। इन तीनों आरोपों में जो है विनोद तोमर के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल हुआ है। दूसरे जो एफआईआर थी Brij Bhushan Sharan Singh के खिलाफ जो कि नाबालिग लड़की की तरफ से दाखिल हुई थी, उसमें पॉक्सो यानी कि बच्चों को सेक्सुअल ऑफेंसेस से बचाने का जो अधिनियम है उसके अंतर्गत वो एफआईआर थी। उसमें लेकिन पुलिस ने एक कैंसिलेशन रिपोर्ट दाखिल की है। कैंसिलेशन रिपोर्ट का मतलब कि पुलिस ने ये कहा है कि उनको पॉक्सो के आरोप के ऊपर कोई वैलिड जो है एविडेंस यानी कि सबूत नहीं मिले हैं, गवाहों ने उसको जिस तरह जो भी बयान दिए हैं उससे वो बेयर आउट नहीं होता है। दूसरी चीज उसमें ये भी पुलिस की तरफ से कहा जा रहा है कि क्योंकि उस नाबालिग लड़की ने अपना बयान वापस लेने के लिए दूसरा बयान दिया था, उसके पिताजी ने भी ये कहा था कि उन्होंने गुस्से में आकर वो पॉक्सो की एफआईआर दर्ज की गई थी, इसलिए उसको कैंसिलेशन रिपोर्ट दाखिल की गई है। यानी कि पुलिस ने ये कहा है कि उनके खिलाफ जो आरोप हैं उनके ऊपर उनको एविडेंस नहीं मिला है, इसलिए आरोपों को खारिज किया जाए। जहां तक ये कैंसिलेशन रिपोर्ट का सवाल है, उस पर 4 जुलाई को जो पॉक्सो केसेस की जो डेजिग्नेटेड कोर्ट है यानी कि जो खास तौर से कोर्ट बनाई गई है, उस कोर्ट के सामने 4 जुलाई को ये मामला रखा जाएगा। अब उस कोर्ट के ऊपर है कि जो कैंसिलेशन रिपोर्ट पुलिस ने फाइल की है उसको वो मान लेते हैं ऐसे ही, या उस पर तो पुलिस से आगे और थोड़ी और इन्वेस्टिगेशन करने का या कुछ और सवाल करते हैं जिस पर पुलिस को और जवाब देना होगा।
अनिशा, ये जो पॉक्सो हटाने की सिफारिश Delhi Police ने की है, लेकिन जो बाकी मामले हैं इसके अलावा, चार्जशीट जिन धाराओं पर दाखिल की गई है, वो मामले कितने गंभीर हैं और क्या उन मामलों में बृजभूषण की गिरफ्तारी का खतरा अभी भी बना हुआ है?
अरेस्ट और गिरफ्तारी जो है वो पुलिस के हाथ में होती है। अगर पुलिस को ऐसा लगता है कि जिस इंसान को आरोपी बनाया गया है उसको अरेस्ट करके ही सवाल करना जरूरी है, उससे पूछताछ करनी जरूरी है, तो पुलिस अरेस्ट कर सकती है। आमतौर पर सात साल से कम की सजा वाले जो आरोप होते हैं उनमें अरेस्ट इतनी अरेस्ट वैसे तो हो जाते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के भी दो तीन जजमेंट्स हैं जिसमें साफ तौर पे कहा गया है कि अगर अरेस्ट करने की जरूरत नहीं है तो अरेस्ट मत कीजिए, ऐसे ही किसी को अरेस्ट करके जेल में मत डालिए। बेल not jail ये जो है ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से चीज इस तरह के केसेस में देखने के लिए है। लेकिन दूसरी बात ये भी है कि क्योंकि बृजभूषण शरण सिंह एक बहुत इन्फ्लुएंशियल आदमी है, वो एमपी हैं, वो डब्ल्यूएफआई के चेयरपर्सन रहे हैं, उनको अपने जो उनका एरिया है गो, गोंडा वगैरह का जो एरिया है उसका बाहुबली भी माना जाता है। इसलिए जो विक्टिम्स हैं वो वो कई महीनों से ये मांग भी कर रहे हैं, जो रेसलर्स हैं वो कई महीनों से मांग कर रहे हैं कि उनको अरेस्ट किया जाए। लेकिन एक बात का ध्यान हमें रखना होगा कि क्योंकि पुलिस ने अब तक उनको अरेस्ट नहीं किया है, तो आमतौर पर कोर्ट्स भी यही सवाल करती है पुलिस से कि आपने अगर अब तक अरेस्ट नहीं किया है तो चार्जशीट दाखिल होने के बाद, चार्जशीट का संज्ञान लेने के बाद भी आराम से आसानी से बेल यानी जमानत दे दी जाती है। जेल में अगर अब, अब तक पुलिस ने ये नहीं कहा कि अगर इस आदमी को बाहर छोड़ दिया तो ये केस खराब कर देगा या विटनेस को इन्फ्लुएंस कर देगा, तो चार्जशीट दाखिल होने के बाद आमतौर पे इस तरह के केसेस में जब पुलिस ने पहले अरेस्ट नहीं किया है तब कोर्ट्स इस तरह अरेस्ट करने का ऑर्डर नहीं देती हैं।
तो अब इस मामले में सुनवाई की अगली तारीख 22 जून तय की गई है। शुक्रिया अनिशा माथुर। इसी महीने की सात तारीख को आरबीआई एक फैसला लेकर आया। इस फैसले के ज़रिए बैंकों के ऐसे कर्जदार जो कर्ज चुकाने की स्थिति में हैं फिर भी नहीं चुका रहे, उन्हें राहत दी गई। बैंकिंग की भाषा में ऐसे कर्जदारों को विलफुल डिफॉल्टर्स कहते हैं। आरबीआई का ये फैसला इसलिए भी चौंका रहा है क्योंकि साल 2019 में आरबीआई ने ऐसे ही डिफॉल्टर्स को किसी भी तरह छूट न देने की वकालत की थी। ट्रांस यूनियन सिबिल नाम की एक संस्था है और उसके मुताबिक साल 2022 में देश भर में कुल 15,778 विलफुल डिफॉल्टर अकाउंट्स थे, जिन्होंने लगभग तीन लाख चालीस हज़ार पाँच सौ सत्तर करोड़ रुपए का कर्ज लिया हुआ था।
अब कर्जे की ऐसी स्थिति में आरबीआई के इस फैसले का विरोध भी हो रहा है। कई बैंक कर्मचारी संगठन हैं जो इस फैसले के खिलाफ हैं, जिसमें all India bank officers confederation और all India bank employees association भी शामिल हैं। हमने आरबीआई के इस फैसले पर विस्तार से बात की सीनियर इकोनॉमिस्ट शरद कोहली से। शरद जी, पहले तो इस फैसले को समझाइए कि समझौते की बात तो ठीक है, लेकिन एक साल के भीतर फिर से वो डिफॉल्टर्स लोन ले सकेंगे जिन्होंने पिछला ही लोन नहीं भरा है। किन परिस्थितियों में और किन नियमों के तहत?
जी हाँ, देखिए 2019 में आरबीआई ने जो सर्कुलर निकाला था, जिसको हम prudential framework for resolution of stressed assets बोलते थे, उसके अंतर्गत कोई भी रिस्ट्रक्चरिंग जब करी जाती है, मान लीजिए किसी ने उधार लिया हुआ है बैंक से और वो नहीं दे पा रहा है, वो चाहता है कि मेरे उधार को रिस्ट्रक्चर किया जाए, मुझे कुछ और समय दिया जाए, मेरी किस्तों को छोटा कर दिया जाए, बड़ा कर दिया जाए, जिसको हम रिस्ट्रक्चरिंग कहते हैं, उसका टर्म बढ़ा दिया जाए। तो उसमें से इस ये जो prudential framework for resolution of stressed assets था, पीएफआरएसए, इसमें से विलफुल डिफॉल्टर्स और फ्रॉड करने वालों को बाहर रखा गया था। अब ये जो हाल में नोटिफिकेशन आया है, इसमें जो कॉम्प्रोमाइज फॉर्मूला निकाला गया है, जो कॉम्प्रोमाइज के लिए जो अगर हम सर्कुलर को ध्यान से देखें, उसमें लिखा है कि regulate all the regulated entity, जिसमें bank, cooperative banks, rural banks, regional banks, NBFCs, लगभग सभी के सभी वो संस्थान आ जाते हैं जिनको आरबीआई मॉनिटर करता है, जो आरबीआई की देखरेख में काम करते हैं। तो आरबीआई ने ये सर्कुलर में बोला है कि ऐसी सब एंटिटीज जो कॉम्प्रोमाइज फॉर्मूला, यानी कि बैंक का बोर्ड अप्रूव करेगा, उसको ये बात अलग है कि बैंक का बोर्ड अप्रूव करेगा, और वो अगर लोन नहीं दे पा रहे हैं और जानबूझ के भी लोन नहीं दे पा रहे हैं, तो उनके साथ बैठ के बैंक के जो अफसरान है वो बैठ के एक फैसला कर सकते हैं कि चलिए भाई, अगर आपने एक लाख रुपए लिया हुआ है और अब आप नहीं दे पा रहे हैं तो बीस हजार, तीस हजार में फैसला हो जाए, चालीस हजार में फैसला हो जाए। ये अमाउंट कितना होगा ये ये सर्कुलर में स्पष्ट नहीं कहा गया। उसमें लिखा है सम, सम एस ओ एम ई, इसका मतलब कि जो भी आपस में बैठ के कॉम्प्रोमाइज होगा, और मैं इसको अगर, अगर इसको मैं गली की भाषा में बोलूं तो एक तरह से भागते चोर की लंगोटी भली, कि भाई अब कुछ नहीं मिल रहा है, लीगल केसेस चल रहे हैं बहुत सालों तक, तो अब जो मिल रहा है लेके मामले को रफा दफा करो, मामले को खत्म करो। तो जो all India bank officers confederation है और all India bank employees association है, ए आई बी ओ सी और ए I S E A जो है, उन दोनों ने इसका, इसका विरोध किया है कि ये ठीक नहीं है।
जी, आपने बताया कि जैसे फैसले का विरोध भी हो रहा है और अभी मैं देख रहा था कि देश भर में पंद्रह हज़ार से ज़्यादा ऐसे लोग या कंपनियाँ हैं जिन्होंने वक्त पर कर्ज नहीं भरा और कर्ज की रकम साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा है। तो बतौर इकोनॉमिस्ट आपको नहीं लगता कि इस फैसले के अपने कुछ नुकसान भी होंगे?
जो लोग ईमानदारी से अपना लोन वापस करते हैं उन, उन तक एक गलत संदेश जाता है कि भाई जो लोग ईमानदारी से वापस कर रहे हैं वो अपना नियमित रूप से दे रहे हैं, और एक तरफ जो जानबूझ के लोन का डिफॉल्ट कर रहा है, पैसा होते हुए भी लोन वापस नहीं कर रहा है, तो ऐसा व्यक्ति के साथ बैठ के कॉम्प्रोमाइज करना, तो जो ईमानदारी से लोन दे रहे हैं वो सोचते हैं भाई हम भी कल को वो सोच सोच सकते हैं कि हम भी नहीं देंगे, फिर हमारे हम भी ऐसे किसी कॉम्प्रोमाइज फॉर्मूला में बैठ जाएंगे, हम ईमानदारी से क्यों वापस दें। दूसरा, बैंक एम्प्लॉय एसोसिएशन को ये भी लगता है कि और ऑफिसर्स कॉन्फेडरेशन को ये भी लगता है कि हम लोग इतनी मेहनत करते हैं अकाउंट को रिकवर करने के लिए, जब लोन उधारी ज़्यादा हो जाती है तो बहुत मेहनत रहती है उसको रिकवर करने के लिए, जो एनपीएस हो जाते हैं। हम सब जानते हैं कि नब्बे दिन से ऊपर जब डिफॉल्ट होता है तो वो एनपीए हो जाता है, तो उसको वापस रिकवर करने के लिए बहुत मेहनत की जाती है बैंक के एम्प्लॉयज मेहनत, और ये तो हमारी सारी मेहनत पे पानी फिर गया क्योंकि आपने जो है सीधा सीधा उनके साथ बैठ के कॉम्प्रोमाइज कर लिया कि भाई अब चलो जितना दे सकते हो दे दो। मेरे अनुमान के हिसाब से करीब बानवे हजार करोड़ से ऊपर के ऐसे लोन हैं जिन पर जिन पर ये ये कॉम्प्रोमाइज फॉर्मूला लागू हो सकता है, मतलब अगर वो चाहें तो वो बैंक के साथ बैठ सकते हैं। तो मुझे लग रहा है ये बड़े जो बोरोवर्स हैं उनके उनके लिए ये स्कीम ऐसा लगता है कि उनके लिए बनाई हुई है। तो मेरे हिसाब से इसमें मेरी सरकार को आपके कार्यक्रम के माध्यम से दरख्वास्त है कि विलफुल डिफॉल्टर्स को इस स्कीम में शामिल नहीं करना चाहिए। ये ईमानदार विलफुल बोरोवर्स को, ईमानदार बोरोवर्स के साथ ये नाइंसाफी होगी। इसी बात को लेके ये ए आई बी ओ सी और ए आई ई एस ए ने एतराज़ किया है कि ये ठीक नहीं है। मुझे लगता है आरबीआई को इस पे पुनर्विचार करना पुनर्विचार करना चाहिए कि इनको इससे बाहर रखें, क्योंकि ये लोगों ने बैंक के साथ शरारत करी है, जानबूझ के पैसे नहीं दे रहे।
शरद जी, एक चीज़ और बताएं कि ये हम जानते हैं कि आम आदमी पर बैंक कितने सख्त हैं और क्रेडिट कार्ड से लेकर मामूली लोन अमाउंट तक आसानी से बैंक वसूल लेते हैं। आ, क्या ये कहा जाए कि बड़ी मछलियों पर जो ढील के ये नए नए जतन किए जाते हैं, अगर ये ऐसा है तो ये क्यों है? क्या ये मजबूरी है? क्या ये सरकारी कृपा है? इसे किस तरह से देखा जाए?
देखिए, मुझे लगता है कि ये जो लोन दिए गए थे ये बहुत साल इन लोन को चलते हुए हो गए और ज्यादातर ये लोन फोन बैंकिंग जिसका जिक्र होता है, प्रधानमंत्री जी ने भी किया कि फोन बैंकिंग होती थी, फोन आता था और लोन दे दिए जाते थे। तो ये लोन्स, ये बात सच है कि ये लोन्स बहुत पहले से एनपीए बन चुके हैं और अब इनको इतने साल बीत चुके हैं तो हम लोग एक एक फाइनेंस की भाषा में एक शब्द प्रयोग करते हैं जिसको हम बोलते हैं एनपीवी, नेट प्रेजेंट वैल्यू, कि आज अगर आपको मान लीजिए एक लाख रुपए कहीं से वसूला जा रहा है और दस साल बाद वो मिलता है तो शायद उसकी कीमत तीस चालीस हजार ही रह जाए, क्योंकि हम लोग एक डिस्काउंटिंग फैक्टर होता है जिसके again present value of money लेते हैं कि आज अगर जो एक रुपया है कल उसकी वैल्यू तीस चालीस पैसे ले जाएगी अगर वो एक रुपया आता भी है तो। तो ये सोच के किया गया और ये कोर्ट में अटके हुए हैं केसेस, डेट रिकवरी ट्राइब्यूनल के अंतर्गत हैं, अलग अलग कोर्ट्स में अटके हुए हैं, सालों साल केस चलते रहते हैं। तो इसके पीछे मंशा ये है कि भाई एक बार ले दे के इसको खत्म करो, अब जो पैसा आ रहा है इसमें ले दो और आगे से ध्यान रखो, अब तो जो हो गया सो हो गया।
आगे से कोशिश करो कि ये एनपीएस ना बने। इसके पीछे लाने के पीछे लॉजिक ये है और इसके पीछे बहुत सारे सरकारी तंत्र का प्रयोग होता है, बैंक के एम्प्लॉयज का बहुत सारे बहुत सारा समय जाता है इसको रिकवर करने में, लीगल कॉस्ट भी बैंकों की लगती है, वकीलों को फीस जाती है, कोर्ट में बार बार तारीखें अटेंड करनी पड़ती हैं। और इसमें एक अहम बात यह है कि इन बोरोवर्स के पास ज्यादा सिक्योरिटी भी नहीं बची है, क्योंकि बैंक जब भी लोन देता है तो किसी न किसी सिक्योरिटी के अगेंस्ट देता है। आपने अपना मकान गिरवी रखवा दिया, शेयर्स गिरवी रखवा रखवा दिए, स्टॉक गिरवी रखवा दिया, डेटर्स गिरवी रखवा दिए, ये जो चीजें गिरवी, तो ये जो गिरवी रखे हुए वैल्यू है इनको सिक्योरिटी बोलते हैं, तो वो सिक्योरिटी अमाउंट भी अब ज्यादा नहीं बचा है। तो कुल मिला के हम देखें तो एक सहूलियत या इस मैटर को हमेशा के लिए खत्म करने के लिए, क्योंकि सरकार ने जब 10 लाख करोड़ से ऊपर का राइट ऑफ किया था तो वो बैलेंस शीटें बैंकों की साफ करने के लिए किया था कि, कि कई सालों से ये अटके हुए हैं और ये खाली एक आर्टिफिशियल एसेट्स दिखाई देते हैं, उसमें असल में नहीं है ये। तो इन सब बातों को ध्यान में रख के आरबीआई ने सर्कुलर निकाला है कि एक तरह से एक तरह से झाड़ू लग जाए और सब सफाई हो जाए और ये लोन खत्म हो जाए।
ये थे सीनियर इकोनॉमिस्ट शरद कोहली। ठीक तीन साल पहले भारत चीन सीमा पर कुछ ऐसा हुआ था जिसने दोनों देशों के बीच के रिश्ते को सिर के बल उलट दिया। पूर्वी लद्दाख की गलवान घाटी में भारत और चीन के सैनिकों की इस खूनी भिड़ंत में 20 भारतीय जवान शहीद हुए थे। चीन ने इस झड़प में मारे गए अपने सैनिकों की संख्या कभी उजागर नहीं की। इस घटना के बाद से सीमा पर तनाव की स्थिति बनी हुई है। कांग्रेस ने आज गलवान शहीदों को श्रद्धांजलि दी और मोदी सरकार को इस मुद्दे पर घेरने की कोशिश की। पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि मोदी सरकार की नाकामियों के चलते एलएसी पर पहले की यथास्थिति अब नहीं है। उन्होंने ये भी दावा किया कि पैंसठ में से 26 पेट्रोलिंग पॉइंट्स पर हम अपना अधिकार खो चुके हैं। खड़गे ने कहा कि कांग्रेस ने संसद में ये मुद्दा कई बार उठाने की कोशिश की, पर मोदी सरकार देशवासियों को अंधेरे में रखना चाहती है। इस घटना के बाद तीन साल में अब तक भारत और चीन के बीच 18 दौर की सैन्य वार्ताएं और 27 बैठकें भी हो चुकी हैं, लेकिन तब से लेकर क्या क्या बदला है? मैंने ये सवाल पूछा इंडिया टुडे के नेशनल ब्यूरो चीफ और डिफेंस जर्नलिस्ट अभिषेक भल्ला से।
देखिए, पिछले तीन सालों में बार बार जो है बातचीत का दौर चलता रहा है। जैसा कि आपने सवाल में ही बताया कि 18 राउंड की कोर कमांडर लेवल टॉक्स, यानी कि टॉप जनरल्स जो हैं दोनों आर्मीज़ के, वो और उनकी टीमें मिली हैं, बातचीत हुई है। इस बातचीत के ज़रिए कुछ जो फ्रिक्शन पॉइंट्स थे वहाँ पर एक कह सकते हैं कि विराम लग गया ताकि कि चीज़ें और भड़कें ना।
ज़मीन पर, क्योंकि जिस तरह की स्थिति बन गई थी 2020 में, खास करके गलवान की घटना के बाद जहां पर 20 भारतीय सैनिक शहीद हुए और चीन की तरफ से भी काफ़ी लॉसेस हुए, लेकिन चीन ने अपनी लॉसेस को काफ़ी देर तक छुपाए रखा। उसके बाद से बहुत ज़्यादा सैन्य तैनाती बढ़ गई थी, टेंशन्स बहुत ज़्यादा हाई थी और कह सकते हैं कि युद्ध की स्थिति के बहुत नज़दीक थे हम। और सितंबर में फिर से एक और घटना हुई थी लद्दाख में ही, अगस्त के एंड में और सितंबर में भी, जब जो है फायरिंग की भी जो है रिपोर्ट्स आई थी। तो उस वक़्त स्थिति बहुत गंभीर थी, लेकिन किसी कारण, उस बातचीत के कारण जो है चीज़ें थोड़ी नियंत्रण में रहीं। अभी हालात क्या हैं? अभी भी हालात देखिए, स्थिति अंडर कंट्रोल ज़रूर है, लेकिन तनाव कम नहीं हुआ है। तनाव इसलिए कम नहीं हुआ है क्योंकि जो एडिशनल तैनाती थी, एडिशनल तैनाती पचास हज़ार ट्रूप्स तक की भी थी भारत की तरफ से, मतलब पचास हज़ार ज़्यादा ट्रूप्स जो अभी भी हैं। और सर्दियों में तैनाती कम कर दी जाती थी क्योंकि पंद्रह सोलह हज़ार फीट पे लद्दाख में जो तापमान है वो माइनस फोर्टी माइनस फिफ्टी हो जाता है और बहुत मुश्किल होता था वहाँ पे सस्टेन करना। तो उस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर भी क्रिएट किया गया है कि जो बढ़ोतरी है, जो एडिशनल डिप्लॉयमेंट है, उसको सस्टेन करा जा सके उस समय। वो दो तीन सर्दियाँ बीत गई हैं अब और भारत की, भारतीय सेना की तैनाती उस तरह से रही है। तो स्थिति गंभीर तो अभी भी है। बातचीत के ज़रिए हाँ ये ज़रूर है कि जो लड़ाई के बादल मंडरा रहे थे वो थोड़े हट ज़रूर गए हैं, लेकिन टेंशन्स तो अभी भी हैं लद्दाख में।
अभिषेक, स्ट्रेटेजिक इंफ्रास्ट्रक्चर के हिसाब से अगर देखें तो चीन और भारत दोनों साइड गलवान घाटी जो है, जो सीमा है, दोनों तरफ कितना काम हुआ है?
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा काम हुआ है। इंडिया की तरफ से सड़कें बनी हैं, टनल्स बने हैं, ब्रिजेस बने हैं और ये सब कहीं ना कहीं आपकी ट्रूप मोबिलिटी को लेके ये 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 काम हुआ है और बहुत जल्दी ये काम हुआ क्योंकि ये इस बात की समझ आ गई थी कि अगर चीन का सामना करना है तो ख़राब इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ आप नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसके उससे आपकी मूवमेंट जो है वो बहुत स्लो हो जाती है। और जो एक और जो बदलाव आया है सोच में कि जो लोकल जनता है, लोकल पॉपुलेशन है, जब तक उनके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं होगा तब तक बड़ा मुश्किल होगा उनका वहाँ रहना। और अगर लोकल जनता ही फॉरवर्ड लोकेशंस में नहीं रहेगी तो अगर कहीं पे डिस्प्यूट होता है, चीन की सेना अंदर घुसती है, तो एक जो मॉरल ग्राउंड बनता है कि नहीं ये हमारा इलाका है, वो जनता से बनता है। जब आपकी जनता फॉरवर्ड लोकेशंस में रह रही होती है तो एक आपके पास मॉरल ग्राउंड आता है कि देखिए हमारे देश के लोग यहाँ रह रहे हैं तो घुसपैठ आपने की है।
जी, और कांग्रेस ने जो आरोप लगाया है कि हमने कुछ पेट्रोलिंग पॉइंट्स गंवा दिए हैं, इसको लेकर के कितनी स्पष्टता है, कितनी कितने दावे से ये बात कही जा सकती?
देखिए, कांग्रेस के दावे जो हैं मैं उनमें नहीं जाऊंगा कि वो सही है नहीं, मैं पॉलिटिकल रिपोर्टर नहीं हूँ, मैं आंसर जितने दे सकता हूँ चीज़ों के वो एक मिलिट्री पर्सपेक्टिव से दे सकता हूँ, सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से दे सकता हूँ। इस बात में ज़रूर सच्चाई है कि कुछ पेट्रोलिंग पॉइंट्स जहाँ पे हम पेट्रोलिंग करते थे वहाँ पे हम पेट्रोलिंग नहीं कर रहे हैं, लेकिन इस पर टिप्पणी करना कि क्या ये पूरी तरह से गवा दिए हैं, मेरे लिए थोड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि देखिए जो जो पेट्रोलिंग वहाँ नहीं हम कर रहे हैं उसका कारण एक ये है कि जो फ्रिक्शन पॉइंट्स थे या जहाँ जहाँ टेंशन थी वहाँ पे नो पेट्रोलिंग जोन बन गए, बफर जोन बन गए। दोनों तरफ की आर्मीज़ की तरफ से एक अग्रीमेंट हुआ कि यहाँ पर पेट्रोलिंग कोई नहीं करेगा। तो हाँ, इसमें एक गड़बड़ ज़रूर है क्योंकि अगर आप पेट्रोलिंग नहीं करेंगे, अगर आप आपके सैनिक उस जगह तक नहीं जाएंगे तो आप अपना लॉन्ग टर्म में क्लेम कैसे बना पाएंगे कि ये हमारी सरजमी है, ये हमारी धरती है। तो ये थोड़ा सा एक कॉम्प्लिकेटेड मुद्दा ज़रूर है और इस पर इस पर बहुत विचार हो रहा है, इस पर बहुत टिप्पणियाँ की गई हैं, लेकिन ये बात में भी कुछ हद तक सच्चाई है कि काफ़ी ऐसे पेट्रोलिंग पॉइंट्स हैं जहां भारत पेट्रोलिंग नहीं कर रहा है, लेकिन फिर चीन भी नहीं कर रहा है। लड़ाई इसी मुद्दे पर होती थी कि भारत भी पेट्रोलिंग करने जाता था और चीन की सेना भी वहां आती थी। देखिए वो डिस्प्यूटेड पॉइंट्स हैं, तो जब डिस्प्यूटेड पॉइंट्स से दोनों तरफ की सेनाएं आती थी तो फेस ऑफ होता था, फेस ऑफ होता था तो हम वो वीडियोस देखते थे जहां धक्का मुक्की होती थी, धक्का मुक्की कभी कभी और ज़्यादा भड़क जाती थी, पत्थर चल जाते थे, हाथ में जो भी होता था उससे मारपीट होती थी, और गलवान में यही हुआ था और उसकी वजह से इतनी जानें चली गईं। तो कहीं ना कहीं जो फील्ड कमांडर्स हैं शायद उन्होंने ये भी सोचा होगा कि भाई इस तरह की लड़ाई अगर रोकनी है तो पहली चीज़ तो ये है कि हम शायद आमना सामना हमारा ना हो तो लड़ाई नहीं होगी। लेकिन इसका एक दूसरा पहलू है कि अगर आमना सामना नहीं हो रहा है तो क्या आप उन जगहों पे अपना क्लेम छोड़ रहे हैं, ये सवाल उठता है।
तो बातचीत से इस मसले को सुलझाने की कोशिश दोनों देश कर रहे हैं, लेकिन कब तक ये संभव होगा ये देखना होगा। शुक्रिया अभिषेक भल्ला। और अब वक्त है भौचक खबर का, लेकर आ गए हैं जमशेद कमर सिद्दीकी।
ग्रेटर नोएडा में एक अपार्टमेंट सोसाइटी है जिसका नाम है हिम सागर अपार्टमेंट। बीते 10 जून को इस अपार्टमेंट की आरडब्ल्यूए ने सोसाइटी की दीवारों पर एक नोटिस चिपकाया जिसका मजमून कुछ यूँ था। आप सभी से अपेक्षा की जाती है कि आप हिमसागर में लुंगी पहनकर ना घूमें। जैसे आप करेंगे वैसे ही आपके बच्चे भी करेंगे, इसलिए अपने आचरण का ख्याल रखें। सहयोग का धन्यवाद। सोसाइटी के अध्यक्ष हैं पीके कालरा साहब। उनका कहना है कि पिछले कुछ समय से शिकायतें आ रही थी कि सोसाइटी के अंदर लोग लुंगी पहनकर योगा करने लगते हैं। अब बीते दिनों भी पार्क में कुछ लोग लुंगी पहनकर आपत्तिजनक स्थिति में योगा करते पाए गए। इससे गलत माहौल बनता है और इसके बाद हमने सर्कुलर जारी किया, लेकिन हाँ, इसे पाबंदी नहीं कहा जा सकता। पर इस मुद्दे को लेकर सोसाइटी के अंदर ही दो पक्ष हो गए, एक वो जो इसके पक्ष में थे और दूसरे वो जिनका कहना था कि इसे फौरन वापस लिया जाना चाहिए। एक मीडिया हाउस से बात करते हुए सोसाइटी के एक निवासी हैं अरविंद कुमार। उन्होंने कहा कि लुंगी में घूमना बहुत आरामदायक होता है। हमारी संस्कृति में हम फर्श पर बैठने के आदी हैं और जीन्स पहनकर फर्श पर बैठकर काम करने की तुलना में लुंगी में यह करना आसान होता है। लुंगी पूरे दिन हवादार भी रखती है। एक दूसरे साहब हैं जिनका नाम है वरुण। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा कि जिसकी जो मर्जी वो पहने। लोग अपनी बालकनी में कच्छे पहनकर खड़े रहते हैं, उनको तो आप रोक नहीं सकते, तो फिर टावर के बाहर आप किसी को कुछ पहनने के लिए कैसे रोक सकते हैं? इसी सोसाइटी में रहते हैं डॉक्टर यशवीर सिंह। उन्होंने कहा कि सर्कुलर से किसी को क्या दिक्कत है, कोई फाइन तो लगाया नहीं गया है और वैसे भी मैंने बहुत लोगों को लुंगी में घूमते हुए देखा है। इसी नोटिस में महिलाओं से भी अपील की गई है कि वो नाइटी पहनकर सोसाइटी में ना घूमें। सोशल मीडिया पर इस नोटिस को लेकर चर्चा गर्म हो गई। लुंगी और नाइटी की इस चर्चा पर तर्क वितर्क होने लगे, जिसके बाद हिमसागर की आरडब्ल्यूए ने इसे वापस ले लिया है। पर लुंगी पहनकर शीर्षासन करने वालों को यह बात समझनी चाहिए कि हवादार कपड़े पहनने की उनकी आज़ादी वहीं पर खत्म हो जाती है जहाँ पर कोई आपकी आज़ादी से असहज होने लगता है। गरिमामयी आचरण के लिए कोई नियम तो नहीं बनाया जा सकता। बहरहाल, नोटिस वापस लिए जाने के बाद सोसाइटी का एक बड़ा पुरुष वर्ग खुश है। उसका कहना है कि भीषण गर्मी पड़ रही है, ऐसे में जो मजा लुंगी पहनने में है वो किसी और में कहाँ है। पर हाँ, इस चर्चा ने कम से कम उन लोगों को सतर्क जरूर कर दिया है। उम्मीद है कि हिमसागर में लुंगी पहनकर विचरण करने वाले पुरुष अब थोड़ी मर्यादा रखेंगे। जमशेद कमर सिद्दीकी, aaj tak रेडियो।
आज के दिन भर में इतना ही। ज़रूरी सूचना ये कि आज गुरुवार है और गुरुवार को पढ़ाकू नितिन आता है और आज का एपिसोड इसलिए स्पेशल है क्योंकि ये पढ़ाकू नितिन का सौवां एपिसोड होगा और इसमें बातचीत हुई है मशहूर म्यूजिशियन और सिंगर और थिंकर, बहुत पढ़ने लिखने वाले संगीतकार हैं वो रब्बी शेरगिल। उनसे बातचीत हुई है, उन्हें भी सुनिएगा और सुनकर बताइएगा कि वो एपिसोड कैसा लगा। आप हमें ईमेल कर सकते हैं रेडियो एट aajtak डॉट कॉम पर या फिर व्हाट्सएप पर भी वॉइस नोट भेज सकते हैं double nine five double three two double three zero three पर। aaj tak रेडियो के पॉडकास्ट्स आप aaj tak की ऐप के अलावा Spotify, Google podcast, Apple podcast, विंक म्यूजिक और जियो सावन पर भी सुन सकते हैं। आज का दिन भर प्रोड्यूस किया है कुमार केशव ने और साउंड मिक्सिंग की है कपिल देव सिंह ने और साउंड मिक्सिंग की है अमृत रेजी ने। कुलदीप मिश्र के साथ थे आप। नमस्कार।